हेलो दोस्तों, मेरा नाम है gulshnsinghgulati, sales trainer, motivational speaker और लीडरशिप कंसल्टेंट। और आज की वीडियो में आपका स्वागत है। वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने जा रही है। एक ऐसा OBJECTION जिसका सामना ऑलमोस्ट सभी लोगों को करना पड़ता है। OBJECTION क्या है, मैं सोच कर बताऊंगा, I will think it over. लोग बोलते हैं, कई लोग let me think it over. कोई ऐसा नहीं है सेल्स के अंदर जिसने इस OBJECTION का सामना ना किया हो। तो जो AMATEUR SALES के लोग होते हैं उनको लगता है कि यार यहां पर मैं क्या बोलूं, उनके पास बोलने के लिए कोई जवाब नहीं होता। बट जो प्रोफेशनल सेल्स के लोग होते हैं उनके पास यहां पर जवाब होते हैं देने के लिए। सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि ये लोग आखिर कस्टमर जो होते हैं, हमारे क्लाइंट जो होते हैं, आखिर वो ऐसा OBJECTION देते ही क्यों है? क्योंकि वो डिसीजन लेने में उनको डर लगता है। लाइफ लॉन्ग उन्होंने बहुत सारे डिसीजन लिए नहीं है, या कभी लिए होंगे तो उसमें घाटा हो गया होगा, नुकसान हो गया होगा, तो उनको डर लगता है कि कहीं कोई गलत डिसीजन ना ले ले। तो वो कुछ कारणों की वजह से तुरंत ऑन द स्पॉट डिसीजन नहीं लेना चाहता। कारण नंबर वन क्या है कि वो आपको उस, उसमें इतनी करेज नहीं है कि आपके ऊपर मना कर दे कि भाई मैं आपके प्रोडक्ट के अंदर इंटरेस्टेड नहीं हूं, मैं नहीं खरीदना चाहता, बट इतनी हिम्मत नहीं है उसमें बोलने की। कारण नंबर दो क्या है कि वो खरीदना तो नहीं चाहता, बट उसे लगता है कि यार प्यार से निकलने का ये बहुत बढ़िया रास्ता है कि मैं ये बोल देता हूं, मतलब it is a polite way of saying no, कि मैं ये बोल देता हूं कि I need some time to think it over, मैं सोचकर बताऊंगा, या हो सकता है एक्चुअल में वो कुछ सोचना चाहता हो। तो तीनों में से कोई भी कारण यहां पर हो सकता है आपका कस्टमर फील करे। तो हम कैसे कस्टमर की हेल्प कर सकते हैं कि वो एक अच्छा डिसीजन ले? दोस्तों, जब भी आप कोई प्रोडक्ट दिखा रहे हो या कोई आइडिया शेयर कर रहे हो, कोई कॉन्सेप्ट सेल कर रहे हो, वहां पर वहां पर ना देखो तीन पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है प्रेजेंटेशन से पहले का, जहां पर आप एक अपना अच्छा सॉलिड इंट्रोडक्शन देते हो। दूसरा पार्ट होता है प्रेजेंटेशन, जहां पर आप बेनिफिट बताते हो, वैल्यू एडिशन क्या आ सकती है। तीसरा पार्ट आता है जहां पर आप ऑर्डर मांगते हो, और जब आप ऑर्डर मांगते हो वहां पर कस्टमर बोलता है I need some time to think it over, मुझे कुछ समय चाहिए सोचने के लिए, मैं फिर आपको बताता हूं। तो तीसरे पार्ट में तो आपको जवाब देने ही पड़ेंगे, बट हम क्या ऐसा करें कि ये तीसरे पार्ट में ये OBJECTION आए ही ना। तो यानी पहला पार्ट जो था, पहला पार्ट क्या था, प्री प्रेजेंटेशन का पार्ट। वहां पर एक काम कर सकते हैं जिसे हम लोग कहते हैं क्वालिफाइंग द प्रोस्पेक्ट। अगर हमने प्रोस्पेक्ट को सही तरीके से क्वालिफाई कर लिया तो ये तो नहीं है कि हंड्रेड में से हंड्रेड लोग आपको ये जवाब नहीं देंगे एंड में, बट हाँ बहुत हद तक लोग रिड्यूस हो जाते हैं, वो फिर ये वाला OBJECTION आपके सामने नहीं रख पाते कि I need some time to think. क्या आप वहां पर क्वालिफाई कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं, आइए दो तरीके आपके साथ शेयर करता हूं मैं। पहला तरीका वहां पर यह है कि जैसे ही आप प्रोडक्ट एक्सप्लेन करने जा रहे हैं या अपना कोई, अ, आइडिया है, कॉन्सेप्ट है, वहां पर एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, आप साफ-साफ बोल सकते हैं कि मिस्टर प्रोस्पेक्ट, ये जो बातें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, मैं बेनिफिट्स बताऊंगा और इस बेनिफिट से मिलने वाली वैल्यू को मैं यहां पर इवैल्यूएट करूंगा कि आपकी लाइफ में वैल्यू एडिशन क्या हो सकता है। तो ये वैल्यू अगर आपको बहुत ही बेनिफिशियल लगती है, आपको लगता है ये हाईली बेनिफिशियल है आपके लिए, तो क्या इसके बेनिफिट्स को देखने के बाद हम आगे प्रोसीड कर सकते हैं?
मतलब वैल्यू अगर आपको बेनिफिशियल लगती है तो क्या हम आगे प्रोसीड कर सकते हैं? ये एक तरीका है पहले से ही कंसेंट लेने का कि वो खुद ही बोल देगा आपका प्रोस्पेक्ट यस हम आगे बढ़ सकते हैं। तो मतलब 50 परसेंट आपने कट डाउन कर दिया। एक और तरीका है क्वालिफाई करने का, आप वहां पर यह भी बोल सकते हैं कि मिस्टर प्रोस्पेक्ट, जो मैं आपके साथ अभी डेमो देने जा रहा हूं या जो प्रेजेंटेशन में देने जा रहा हूं, इसके बाद तीन ही बातें हो सकती हैं। एक ये हो सकता है कि आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगे और हम मिलकर एक डील करें। एक हो सकता है कि आपको कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी अच्छा ना लगे और आप मुझे मना कर दें। और तीसरी बात ये हो सकती है कि आप मुझे ये बोलें I need some time to think it over, मैं सोचना चाहता हूं। तो प्रोस्पेक्ट में यही बताना चाहता हूं मिस्टर प्रोस्पेक्ट कि अगर आप पहला जवाब देते हैं कि आप ये बिजनेस करना चाहते हैं या आप डील को क्रैक करना चाहते हैं, आप मेरे साथ ये प्रोडक्ट लेना चाहते हैं, इससे अच्छी तो कोई बात हो ही नहीं सकती। बट अगर आप मेरे मुंह पर मुझे मना भी करते हैं कि आप ये प्रोडक्ट नहीं लेना चाहते हैं, सच बताऊं दोस्त, इससे भी अच्छी कोई बात नहीं हो सकती, क्योंकि आपने टाइम बचा दिया अपना भी और मेरा भी। बट जब आप तीसरा सेंटेंस बोलते हैं वहां पर कि I need some time to think it over, मेरे दोस्त इसमें आप अपना भी समय बर्बाद करेंगे, मेरा भी समय बर्बाद होगा, हम दोनों प्रोफेशनल्स हैं। तो एक कमिटमेंट करते हैं कि आप या तो पहला जवाब दें या दूसरा जवाब दें और हम अब अपनी कन्वर्सेशन को आगे बढ़ाते हैं। तो जब आप कन्वर्सेशन को आगे बढ़ाते हैं, ये प्री क्वालिफाइंग स्टेटमेंट्स हैं, इनसे क्या है कि आप बहुत हद तक रिड्यूस कर सकते हैं। अब आप अपनी कॉन्वर्सेशन को आगे बढ़ाते हैं तो कुछ पांच से चार ऑप्शंस मैं आपको देने जा रहा हूं कि कैसे आपने करना है। पर एक आपको पॉइंट यहां पे याद रखना है, भाई आपके प्रोस्पेक्ट ने एक आपको OBJECTION दिया, I need some time to think it over, मैं सोचकर बताऊंगा। वहां पर आपने कभी भी प्रोस्पेक्ट को नीचा नहीं दिखाना कि अरे बेवकूफ आदमी हो क्या, क्या सोचोगे, इतनी बढ़िया डील है। वहां पर आपको एम्पथाइज करना है, एम्पथाइज, एम्पथी दिखानी है वहां पर, और आपने एक्नॉलेज करना है कि सर ये जो आप सोच रहे हो बिल्कुल सही सोच रहे हो, आपकी जगह अगर मैं होता मैं भी यही सोचता। आपने ये दो लाइनें तो बिल्कुल बोलनी है और उसके बाद जो भी जवाब देने हैं वो देने हैं आपने। तो क्या-क्या जवाब हो सकते हैं, एक-एक करके ऑप्शंस को समझना शुरू करते हैं। पहला ऑप्शन आप वहां पर बोल सकते हैं कि absolutely you are right sir, आप जो सोच रहे हैं बिल्कुल सही सोच रहे हैं और यही सोचना चाहिए। बट मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं सर, यहां पर आप सोचने के लिए टाइम चाहते हैं, प्लीज मुझे ये बताएं कि मेरी प्रेजेंटेशन के कौन से पार्ट के बारे में आप सोचना चाहते हैं। आप प्रोडक्ट को लेकर कंसर्न है, आप मेरी कंपनी की क्रेडिबिलिटी को लेकर कंसर्न है, आप मेरी क्रेडिबिलिटी को लेकर कंसर्न है, या जो आपकी पॉकेट से इन्वेस्टमेंट होने वाली है वो आपका कंसर्न है। आप चारों में से किस डिपार्टमेंट में सोचना चाहते हैं? तो आप नोटिस करिए, ये जो सवाल मैंने यहां पर पूछा, ये क्वेश्चन जो है ये क्लोज एंडेड है, कभी भी यहां पर ओपन एंडेड नहीं कि सर आप क्या सोचना चाहते हैं। अरे क्या आपने ये पूछ लिया अगर कि आप क्या सोचना चाहते हैं, इसके तो दस हजार आंसर हैं, तो किसको किसको हम सॉल्व करते रहेंगे। इसलिए ये सवाल कभी नहीं आना चाहिए। क्लोज एंडेड चार डिपार्टमेंट्स हैं सर, इसमें से आप क्या सोचना चाहते हैं। और अगर वो किसी भी पॉइंट में आता है कि मैं इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचना चाहता हूं, तो यानी अब आपने क्या करना है, अब देखो पहला OBJECTION एलिमिनेट हो गया और दूसरे को आपने पकड़ लिया कि आपने इन्वेस्टमेंट के बारे में, अब आपके पास जो जवाब इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है अब आप वो जवाब वहां पर दे सकते हैं। आइसोलेट कर दिया आपने OBJECTION को और वहां पर आपने उसे सॉल्व कर दिया। ऑप्शन नंबर एक।
ऑप्शन नंबर दो वहां पर ऐसा हो सकता है कि बिल्कुल सर जो आप सोच रहे हैं बिल्कुल सही सोच रहे हैं, बट मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं सर, आप अपनी लाइफ में जितने भी डिसीजंस लेते हैं प्लीज मुझे बताइए वो सारे डिसीजंस आप हंड्रेड परसेंट नॉलेज के साथ लेते हैं, टेन परसेंट नॉलेज के साथ लेते हैं या जीरो परसेंट नॉलेज के साथ लेते हैं? तो अधिकतर आपका प्रोस्पेक्ट आपको यही बोलेगा कि सर मैं हंड्रेड परसेंट नॉलेज के साथ ही डिसीजन लेता हूं। तो कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं सर मैं आपको, क्योंकि हंड्रेड परसेंट नॉलेज जो है इस प्रोडक्ट की, इस कॉन्सेप्ट की, वो अभी है। मैं आपके सामने बैठा हूं, कंपनी के बारे में मैंने सब कुछ बता दिया, ब्रांड के बारे में बता दिया, बेनिफिट्स मिलने वाले बता दिए। Hundred percent knowledge is now, tomorrow कल क्या होगा, ये नॉलेज सिर्फ ट्वेंटी परसेंट रह जाएगी और परसों क्या होगा सर, ये नॉलेज जीरो परसेंट पे पहुंच जाएगी और आप फिर वो डिसीजन लेने में असमर्थ हो जाएंगे सर, वो डिसीजन ले नहीं पाएंगे। तो अगर आप हंड्रेड परसेंट नॉलेज के साथ डिसीजन लेते हैं सर, तो मुझे प्लीज बताइए कौन सा कलर आप पसंद करना चाहते हैं, आप रेड वाला बुक करना चाहते हैं या ब्लू वाला? कुछ प्रोडक्ट्स के बारे में अगर आप ऐसा कुछ करना चाहते हैं तो, यानी क्लोजिंग क्वेश्चन वहां पर आपने फिर से पूछ लिया कि हंड्रेड परसेंट नॉलेज तो आपको अभी है। मैं तीसरा ऑप्शन भी आपके साथ यहां पर शेयर करना चाहता हूं। और सर तीसरा ऑप्शन, पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहता हूं कि आप सोचना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है कि आप मेरे प्रोडक्ट के बारे में सोच रहे हैं। सर मुझे प्लीज इतना बताइए आप कि तीन प्रकार के लोग होते हैं, एक होते हैं who make things happen, जो काम को करने में विश्वास रखते हैं, दूसरे होते हैं who see things happen, जो सिर्फ काम को देखना चाहते हैं, और तीसरे होते हैं who wonder what happen, जो हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये क्या हुआ। और अगर अब सर मैं गलत नहीं हूं तो आपको देखकर मैं अंदाजा लगा पा रहा हूं कि आप पहली कैटेगरी में आते हैं who would love to make things happen, जो काम को करने में विश्वास करते हैं। तो सर मैं चाहूंगा कि आपके सामने मैं यहीं पर बैठा हूं, कंपनी, प्रोडक्ट, ब्रांड तीनों की बातें मैंने आपको बता दी है। Why don't you take it now? आप अभी ये डिसाइड करके हम क्यों ना इसको आगे प्रोसीड कर पाए। तो ये एक और ऑप्शन था जो मैंने आपके साथ यहां पर शेयर किया, इसको भी आप यूज कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर फोर, आप वहां पर बोल सकते हैं कि सर आप सोचना चाहते हैं, बिल्कुल अच्छी बात है, प्लीज मुझे एक बात यहां पर बताइए, आप इंस्पायर्ड किन लोगों से होते हैं? आप लाइफ में एवरेज लोगों से इंस्पायर्ड होते हैं या लाइफ में आप सक्सेसफुल लोगों से इंस्पायर्ड होते हैं? किन से इंस्पायर्ड हैं आप? तो ज्यादातर लोग आपको यही बोलेंगे कि हम सक्सेसफुल लोगों से इंस्पायर्ड होते हैं। सर सक्सेसफुल लोगों के बारे में मैंने खूब किताबें पढ़ी हैं और एक बात मैंने निचोड़ी, एक बात सब में कॉमन पाई, और वो क्या थी सर, कि सक्सेसफुल लोग दो चीजों से बिल्कुल दूर रहते हैं। एक है प्रोक्रेस्टिनेशन यानी टालने की आदत, और दूसरा है बीइंग परफेक्शनिस्ट यानी कि परफेक्शन लेने की आदत, कि वो काम उस दिन करना जिस दिन मैं पूरा टटोल लूंगा कि मेरी लाइफ में कोई नुकसान नहीं होगा। तो सर जो सक्सेसफुल लोग होते हैं ना तो वो काम को टालते हैं, डिसीजन को टालते हैं, ना वो इस इंतजार में बैठते हैं कि जिस दिन सौ परसेंट मैं गारंटी में आ जाऊंगा कि अब डिसीजन बिल्कुल सही है मैं उस दिन लूंगा। सर इसीलिए वो लोग सक्सेसफुल हैं और एवरेज आदमी इसीलिए एवरेज है क्योंकि उसकी लाइफ में हजारों अपॉर्चुनिटीज आती हैं, बट वो प्रोक्रेस्टिनेशन और परफेक्शन के चक्कर में उन अपॉर्चुनिटीज को निकाल देता है। I hope sir आप भी सक्सेसफुल बनना चाहते हैं। सर ये फॉर्म आपके सामने है, कंपनी आपके सामने है, प्रोडक्ट आपके सामने है, मैं आपके सामने बैठा हूं, तो प्लीज मुझे आप बताइए कि ये मैं आपके सामने ऑर्डर्स कितने पैक करूं, मैं पांच का ऑर्डर पैक करूं या बारह का ऑर्डर आपके लिए पैक करूं। आपने फिर से वहां पर क्लोजिंग क्वेश्चन पूछ लिया सामने वाले का जवाब देते ही। और लास्ट आप वहाँ पर बोल सकते हैं, एक और ऑप्शन वहाँ पे दे सकते हैं। देखो, बाइंग करवाने के लिए दो मोटिव हैं जो आपको डालने हैं। या तो आप सामने वाले को कोई गेन है, गेन उसकी लाइफ में कोई गेन होने वाला है उस पर अटैक कर सकते हैं, या तो कोई लॉस है उसको आप रोक सकते हैं कि या तो कोई गेन होगा प्रोडक्ट से या कोई लॉस है जिसको रोका जा सकता है। तो आप इसको कैसे बात कर सकते हैं? एक इंश्योरेंस एडवाइजर जब पॉलिसी सेल करने जा रहा होता है तो वहाँ पर खास तौर पे जो कस्टमर होते हैं वो बहुत बार ऐसा बोलते हैं कि मैं सोच कर बताऊँगा, मुझे थोड़ा समय चाहिए सोचने के लिए। तो वहाँ पर इंश्योरेंस एडवाइजर को मैंने एक बार जवाब देते हुए सुना था और बहुत शानदार जवाब है। इंश्योरेंस एडवाइजर कहता है कि सर आप सोचना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है, कितने दिन के लिए आप सोचना चाहते हैं? तो सामने वाले प्रोस्पेक्ट ने कहा कि मैं दो से तीन दिन के लिए सोचना चाहता हूँ। तो इंश्योरेंस एडवाइजर ने कहा सर आप एक काम करिए, आप पूरे पंद्रह दिन के लिए सोचिए। वो प्रोस्पेक्ट हैरान हो गया, मैं तीन दिन मांग रहा हूँ, ये पंद्रह दिन दे रहा है। सर आप पूरे पंद्रह दिन के लिए सोचिए, बट एक चीज सर मेक श्योर कर लीजिए कि पंद्रह दिन जो आप सोचेंगे, ये पंद्रह दिन भी तो आपकी फैमिली प्रोटेक्टेड नहीं है। तो अगर आप आज इसी वक्त मुझसे इंश्योरेंस परचेज करते हैं तो मैं आपको पंद्रह दिन देता हूँ सर सोचने के लिए, आप आज परचेज कर लिए और ये प्रोटेक्शन, ये प्रोटेक्शन मेरी कंपनी की तरफ से फिफ्टीन डेज के लिए आपको फ्री मिलती है। वो तो मुझे बाद में पता लगा कि इंश्योरेंस में एक फ्री लुक नाम का कॉन्सेप्ट होता है, पंद्रह दिन के लिए ये आपको फ्री मिलेगी। अगर फिफ्टींथ डे भी आपको लग गया कि प्रोडक्ट अच्छा नहीं है, कंपनी अच्छी नहीं है, आप उसी दिन कैंसिल करवा लीजिए, आपके सारे पैसे आपको वापस मिल जाएँगे। बट सर डिसाइड आपने ये करना है कि क्या आपने प्रोटेक्शन के साथ सोचना है या प्रोटेक्शन के बगैर सोचना है। तो सर प्रोटेक्शन के साथ सोचिए ना, अगर सोचना ही है, और वो प्रोटेक्शन भी पंद्रह दिन के लिए मेरी कंपनी आपको एब्सोल्युटली फ्री दे रही है, तो वहाँ पर बहुत बड़ी डील क्रैक हो जाती है। और आप लॉस को अवॉइड होने से कैसे रोक सकते हैं, इसे हम लोग कहते हैं लॉस ऑफ डिले। तो वहाँ पर भी आप डायलॉग बोल सकते हैं। Specially network marketing, direct selling में ये डायलॉग बहुत बार मारा जाता है कि सर आप बहुत सारे लोगों को जानते हैं इस दुनिया में, आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव्स, आपके नेबर्स, तो बहुत लोग हैं जो बहुत बड़ा बिजनेस लाकर दे सकते हैं। अब दो ऑप्शन है सर, आप आज स्टार्ट करें और उन्हें अप्रोच करें और उनको अपने नेटवर्क का पार्ट बनाएँ, या दूसरी ऑप्शन ये है सर कि आप कह रहे हैं सोचेंगे, सोचने के बाद स्टार्ट करेंगे आप। सर इतने में अगर आपके किसी पड़ोसी ने आपको कॉल कर दिया, आपके किसी रिलेटिव ने कॉल कर दिया और आप उनके नेटवर्क का पार्ट बनना चाहते हैं, चॉइस is absolutely yours कि आप लोगों को अपने नेटवर्क में लाना चाहते हैं या आप अपने नॉन लोगों के नेटवर्क में आना चाहते हैं। Sir loss of delay would be very big. आप नहीं जानते वो एक डिस्ट्रीब्यूटर कितने लाखों रुपए का बिजनेस आपको लाकर दे सकता है। तो एंड में मैं आपको बोलूँगा, मैंने पाँच ऑप्शंस दिए, आपकी चॉइस है, पहला यूज करिए, दूसरा यूज करिए, तीसरा यूज करिए, और अगर नहीं पहला दूसरा चल रहा, पाँचों के पाँचों आप वहाँ पर यूज कर सकते हैं। मकसद है वहाँ पर सेल को क्लोज करना और वो चेक को पिक करना। और एंड में डेन लॉक जो बहुत कमाल के सेल्स के ट्रेनर हैं, उनका एक डायलॉग बहुत अच्छा लगता है, मुझे शेयर करना चाहूंगा। वो ये कहते हैं प्रोस्पेक्ट को कि मिस्टर प्रोस्पेक्ट, आपके पास पेमेंट है और मेरे पास सॉल्यूशन है, चलो आपस में एक्सचेंज करते हैं, आप मुझे पेमेंट दीजिए, मैं आपको सॉल्यूशन देता हूं आपकी प्रॉब्लम का। बट एक बात तय है कि अगर आप पेमेंट नहीं देते हैं तो आपके पास सिर्फ पेमेंट नहीं रहती, आपके पास प्रॉब्लम भी रहती है। तो क्या आप इस सिचुएशन से ओके हैं कि प्रॉब्लम भी आपके पास है और पेमेंट भी आपके पास है और सॉल्यूशन मेरे पास है? इस प्रोडक्ट के थ्रू मैं एक सॉल्यूशन आपकी लाइफ में दे सकता हूं। So with these words, thank you so very much इस वीडियो को देखने के लिए। सोचकर बताऊंगा, इसका जवाब बहुत अच्छे से मैंने यहां पर दिया, इसको यूज करें, अप्लाई करें, बिलीव मी बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपके पास आएंगे। और शेयर करें अपने सारे कलीग्स के साथ, और कोई भी बात अच्छी लगे तो लाइक करें और कमेंट जरूर करें। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so very much. और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, जरूर करें और बेल आइकन भी हिट करें। बहुत।